Morning everyone, welcome back again बेटा। तो कहिए कैसे हो आप?
सब। तो आज हम डिस्कस करेंगे आपकी वर्कशीट नंबर थर्टीन, CLASS 7TH की ये वर्कशीट है। यहाँ पे हम पढ़ेंगे राशियों की तुलना। क्या पढ़ेंगे बेटा? सेवेंथ की ये वर्कशीट है। क्या पढ़ेंगे? राशियों की तुलना। अब ध्यान से देखो, राशियों की तुलना में अभी तक आपने पढ़ा था अनुपात के बारे में, प्रतिशत के बारे में। आज हम पढ़ेंगे क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य के बारे में। अगर मैं बात करूं क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य, क्रय मूल्य का मतलब होता है कोई चीज कितने रुपए में खरीदी, विक्रय मूल्य का मतलब क्या होता है, कोई रुपए कितने रुपए में बेची। ठीक है, तो बेटा अब आप बताओ लाभ कब होता है, हानि कब होता है? तो लाभ होता है जब, जब आप कोई चीज थोड़े पैसों में खरीद कर ज्यादा पैसों में दे देते हो, तो हो गया लाभ। कोई लॉस, हानि कब होगी? हानि जब होगी बेटा जब आप कोई चीज ज्यादा रुपए में खरीद कर कम रुपए में बेच देते हो। तो यहाँ से आपने यही बताना है लाभ हुआ या हानि। एक फूलदान एक सौ बीस रुपए में खरीदा और एक सौ आठ रुपए में बेच दिया, ज्यादा रुपए में खरीद कर कम में बेच दिया, तो क्या हो गया? हानि। पाँच सौ चालीस रुपए में खरीदा बेचा गया और चार सौ पचास में खरीदा गया, तो जो बेचा वो ज्यादा है ना, ठीक है, तो क्या हो गया? लाभ। एक हजार में खरीदा, एक हजार में बेच दिया, कुछ भी नहीं हुआ, ना तो लाभ और ना हानि। ठीक है, आगे आ जाओ। अब पढ़ते हैं डायरेक्ट क्वेश्चन। उसने बोला एक वस्तु को पांच प्रतिशत लाभ पर बेचा गया और पांच सौ चालीस रुपए में बेचा गया। बेचना का मतलब विक्रय मूल्य, बेचना का मतलब क्या है? विक्रय मूल्य। तो क्या लिखोगे बेटा यहां से? विक्रय मूल्य पांच सौ चालीस रुपए, लाभ, लाभ कितना है? पांच प्रतिशत। उसका क्रय मूल्य निकालो, उसका क्या निकालो? क्रय मूल्य। तो बेटा क्रय मूल्य के लिए सीधा हमारे पास फॉर्मूला है, वो फॉर्मूला क्या है? सौ जमा सौ जमा लाभ प्रतिशत और गुना में विक्रय मूल्य। ठीक है, सौ बटे सौ जमा लाभ, सौ जमा पांच गुना पांच सौ चालीस, तो कितना बना? सौ बटे एक सौ पांच गुना पांच सौ चालीस। ठीक है, तीन तिया नौ, तीन पंचे पंद्रह, ठीक है, तीन दूनी छः, सॉरी तीन एकम तीन, तीन अठे चौबीस और जीरो, पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच दूनी दस और जीरो, तो मल्टीप्लाई करोगे अठारह दूनी छत्तीस और दो जीरो, तो इतने रुपए आपका क्या आ गया? विक्रय क्रय मूल्य। क्या आ गया? क्रय मूल्य। ठीक है, अब आते हैं सीधे क्वेश्चन नंबर दो पे। क्वेश्चन नंबर दो आपका क्या कह रहा है? एक दुकानदार ने एक कुर्सी इतने रुपए में खरीदी, इतने रुपए में बेच दी। खरीदना यानी कि क्रय मूल्य, क्रय मूल्य कितना दे रखा है बेटा? तीन सौ पिछहत्तर रुपए। और विक्रय मूल्य कितना दे रखा है? अगर मैं विक्रय मूल्य की बात करूं तो चार सौ रुपए। तो कम में खरीदी ज्यादा में बेच दी, तो क्या हो गया? लाभ। लाभ कैसे निकालोगे? विक्रय मूल्य में से क्रय मूल्य को क्या कर दो? माइनस, यानी कि 400 में से 375 गया, कितना बचा? 25 रुपए। फिर उसने बोला लाभ प्रतिशत निकालो। एक बात बेटा यहाँ पे ध्यान रखनी है, लाभ हो या हानि हो किस पे होता है? क्रय मूल्य पे। अगर क्रय मूल्य कम है तो क्या होगा? लाभ। क्रय मूल्य ज्यादा है तो क्या होगी? हानि, विक्रय मूल्य से। ठीक है, तो लाभ प्रतिशत का फॉर्मूला क्या होता है? लाभ बटे क्रय मूल्य और गुना सौ। ठीक है, तो लाभ कितना था? पच्चीस रुपए का, क्रय मूल्य कितना था? तीन सौ पिछहत्तर और गुना सौ। ठीक है, तो पांचों पांचों पच्चीस, पांच सत्ते पैंतीस, ठीक है, और पांच सत्ते पैंतीस, दो पांचों पांचों पच्चीस, पच्चीस चौका सौ, पच्चीस तिया पिचहत्तर, पांच चौक बीस, बीस बटा तीन, इतने प्रतिशत का क्या हो गया आपको लाभ। ठीक है, तो ये थी आपकी worksheet number thirteen. I hope it is clear to everyone and if you like it then please share and subscribe. Thank you so much.